लहसुन की बिक्री में थोड़ी तेजी दर्ज की गई है। निर्यात तो खुला है, पर किस कारण निर्यात अभी बहुत कम हो पा रही है? लहसुन के बाजार और आवक की क्या सब स्थिति है, जानेंगे पूरी रिपोर्ट इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। पिछले कुछ दिनों से लहसुन के बाजार में भाव फिलहाल सामान है, न इसके भाव में तेजी आई और ना ही मंदी, पर बाजार फिलहाल ऊपर की तरफ ही रुख कर रहा है। सुपर क्वालिटी की लहसुन बिक्री हर मंडियों में अच्छी देखने को मिल रही है, जिससे उसके भाव पर भी पकड़ बनी हुई है। सबसे पहले बात करते हैं लहसुन के निर्यात के बारे में। निर्यात फिलहाल चालू है, लेकिन Export में डिमांड की कमी की वजह से Export काफ़ी कम मात्रा में हो रही है। लहसुन के निर्यात में सबसे आगे चीन का नाम आता है, पर चीन से भी अभी तक के आंकड़े के अनुसार लहसुन के निर्यात में कमी दर्ज की गई है। लहसुन का उत्पादन इस वर्ष अलग अलग देशों में काफ़ी ज़्यादा किया गया है, जिससे हर देश अपने पास के देशों से ही लहसुन का आयात कर लेती है। केवल भारत और चीन ही नहीं, दुनिया के जितने भी शीर्ष लहसुन उत्पादक और निर्यातक देश थे, जगह से लहसुन का निर्यात कम हुआ है। लेकिन अब अप्रैल के पहले हफ्ते के बाद लहसुन के निर्यात मांग में इजाफा देखने को मिल रहा है। यही वजह है कि लहसुन के इंटरनेशनल प्राइस धीरे धीरे बढ़ता हुआ दिख रहा है, जिसका असर भारत के मंडियों पर भी पड़ता हुआ दिखाई देगा। अब लगभग हर मंडियों में लहसुन की आवक आ चुकी है। हिमाचल के कुछ हिस्सों में लहसुन निकलना अभी बाकी है, पर वो अब निकलना शुरू हो जाएगी। लहसुन का भाव इसकी क्वालिटी, डिमांड, आवक और होने वाले निर्यात और आयात पर निर्भर करता है। भारत में इसकी खेती सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में किया जाता है। इस बार लहसुन का रकबा बहुत ज़्यादा किया गया था, लेकिन रकबे के अनुसार उत्पादन काफ़ी कम हुआ है। वहीं कुछ किसानों का कहना है कि इस बार रकबा भी कम लगाया गया था, पर पिछले वर्ष लहसुन के बाजार में भाव बहुत ही कम देखने को मिले थे, जिसके बाद से किसानों ने खेती थोड़ी कम कर दी थी। लहसुन की आवक अगले महीने में कम करने की संभावना है। इस भाव पर किसान न बेचकर स्टॉक करने की तरफ रुख कर रहे हैं और स्टॉकिट्स की लिवाली भी अब शुरू हो चुकी है, जिससे दूसरे राज्यों में प्याज की आवक कम पहुंचेगी। डिमांड बनी रहेगी तो भाव में उछाल भी देखने को मिल सकता है। लहसुन के भाव में इस बार किसान को काफी परेशान किया है, पर आने वाले समय में इसके भाव मौजूदा भाव से अच्छी दिख सकती है। शादी के सीजन रहने की वजह से डिमांड बढ़ रही है और लिवाली भी मजबूत निकल कर आ रही है। विदेशों में अब चीन के लहसुन की डिमांड जिस तरीके से बढ़ रही है, ऐसे में भारतीय लहसुन का Export भी खाड़ी के देशों में किया जाएगा। लहसुन की बात करें तो नई ऊटी लहसुन का भाव पैंतीस सौ से लेकर पैंतालीस सौ तक नीलाम किया जा रहा। वहीं देसी मीडियम पच्चीस सौ से लेकर पैंतीस सौ तक के भाव पर ट्रेड कर रहा है। हल्की क्वालिटी पाँच सौ से लेकर पंद्रह सौ तक देखने को मिल रहा। बाकी इससे जुड़े कोई भी रिपोर्ट सामने आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।